So guys good morning and welcome back to my new blog and hope you people are doing good. तो अभी सीन ऐसा है गाइस कि मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि कॉस्मेटिक का बिजनेस नहीं यार मत खोलना। कॉस्मेटिक्स क्या कोई भी छोटे छोटे दुकान है ना मत खोलना। क्यों बता रहा हूँ उससे पहले गाइस यहाँ पे काफ़ी सारे कचरा जमा हो चुका है, ठीक है। तो इसको अभी हम थोड़ा बाहर लेके जाते हैं। ये एक दिन का कचरा देख सकते हो गाइस कितना सारा हो चुका है। तो गाइस अभी आप सोच रहे होंगे कि मैं अचानक ऐसे बातें क्यों बता रहा हूँ। है कुछ ना कुछ तो रीज़न है, बिना रीज़न का तो कुछ मैं बोलता नहीं। बैठ के बातें करेंगे ना फिर मज़ा आएगा। सो गाइस तो अभी बैठ के बातें करते हैं। तो एक्चुअली मेरे टी शर्ट लगा के बातें करने से या वीडियो बनाने से अगर किसी को कोई दिक्कत है तो आप लोगों से क्षमा चाहूँगा, क्योंकि गर्मी बहुत तेज़ लग रहा है मुझे और जिसमें मैं कंफर्टेबल रहता हूँ वैसे ही मैं वीडियो बनाता हूँ, क्योंकि मुझे फेक चीज़ें उतना पसंद नहीं है, ठीक है। तो वो अलग पार्ट है, ठीक है। अभी मेन टॉपिक पे आते हैं कि मैंने ऐसा क्यों बताया कि कॉस्मेटिक का बिजनेस मत खोलना यार। देखो ये बातें बताने का मेरा सीधा सीधा पॉइंट ये है कि जब भी हम कोई काम करते हैं, शुरुआत जो होता है वो छोटा होता है, बेस जो होता है छोटा होता है। आगे जाके वो काम जो हम कर रहे हैं वो चांसेस रहता है कि अगर आप पैशन से, डेडिकेशन से और ऑनेस्टी से करेंगे तो एंड में जाके वो आपका अच्छा खासा एक बहुत बड़ा बिजनेस में क्रिएट होगा, ठीक है ना। बट जब सोसाइटी में आप जाएंगे या कहीं पे भी जाएंगे, वहाँ पे आपको ना आपके जो अर्निंग है, क्योंकि यार आप तो हर किसी को अर्निंग बता के फिरते नहीं हो, ठीक है। कोई कोई लोग होते हैं बरबोले, जो अगर दिन में सौ रुपये भी कमाए तो लोगों को वो जब तक तीन सौ ना बोले उनका तब तक जो खाया हुआ है वो हजम नहीं होता, ठीक है। तो उन लोगों का बात नहीं है, बट मैक्सिमम जो लोग हैं अपना अर्निंग दूसरों के साथ उतना शेयर करना पसंद नहीं करते, ठीक है। तो इससे क्या होता है, जो भी हम ऐसे शॉप चलाते हैं, कोई छोटा सा शॉप हमने खोल लिया या छोटा सा हमारा कोई बिजनेस है, तो हमारे इस काम को जो सोसाइटी है ना, जो आपका नियर नेबर है, जो आपके पड़ोसी है या आपका विलेज है, वो उतना रिस्पेक्ट नहीं देता है जितना एक जॉब वालों को दिया जाता है, भले ही वो जॉब कुछ भी करे, ठीक है। क्योंकि मुझे पर्सनली कोई जॉब वाले से दुश्मनी है नहीं, मैं भी जॉब किया करता था, क्योंकि जॉब मुझे अच्छा नहीं लगा, मैंने छोड़ दिया, ठीक है। मुझे बिज़नेस अच्छा लगा क्योंकि मैं खुद का मालिक खुद बनना चाहता था शुरुआत से ही। तो जॉब बेहतर कि बिज़नेस, तो ये टॉपिक तो अलग है, वो बाद में बात करेंगे। फ़िलहाल बात करते हैं कि ऐसे क्या हो गया कि मैंने आपको ऐसा बताया। तो देखो गाइस, जो मैंने आपको बताया कि ये जो समाज का हमारे जैसे लोगों को देखने का नज़रिया है ना, तो उसी के बाद मैं बोल रहा हूँ ये बहुत गलत है, ठीक है। अभी देखो आज के टाइम पे कोई बंदा पढ़ाई कर रहा है, मान के चलो क्लास वन से लेके जितना तक है, पढ़ाई का तो कोई एंडिंग नहीं है, लिमिट नहीं है, जितना तक वो कर सकता है, ठीक है, बूढ़े तक। तो इतना टाइम अपने समय वहाँ पे लगाने के बाद आप देखो हमारे इंडिया में कितने कितने जन को ही मतलब जॉब लग पाता है। ज़्यादातर लोग तो बेरोज़गार ही घूमते हैं, है ना।
और बेरोज़गारी हमारे देश की मेन मुद्दा है जिस पे पूरा पॉलिटिक्स भी चलता है। तो अभी बात ऐसा है कि अगर आप कोई बिज़नेस स्टार्ट कर रहे हो, बिज़नेस स्टार्ट करने के बाद फिर उसमें आपको समय भी देना चाहिए, ठीक है ना। क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं भैया मैंने दो महीना हो गया शॉप खोला, शॉप नहीं चल रहा। अरे बाबा कम से कम बारह महीना तो वेट करो, फिर देखो अगर आपका नहीं चल रहा है तो आप उसको चेंजेस कर सकते हो, शॉप में कुछ नया सामान ला सकते हो, ठीक है। तो ये तो मेरा सब्सक्राइबर की बात रहा। तो देखो यही मैं बता रहा हूँ कि जब से हमने ये बिज़नेस खोला है ना, खास करके मैंने खोला है और मैंने काफ़ी सारे लोगों से मैंने ये चीज़ डिस्कस किया, तो सब लोगों से एक ही फीडबैक मिलता है कि जब भी आप कोई कॉस्मेटिक का दुकान खोलते हो तो वहाँ पे इमिटेशन ज्वेलरी का आइटम रहता है, चूड़ी माला बेचते हो तो लोग जो बोलते हैं ना ये चूड़ी माला बेचने वाला है, ठीक है, ये फलाना, ये ऐसा ऐसा छोटे छोटे जो श्रृंगार का आइटम बेचता है, ठीक है। और अगर आपका शादी नहीं हुआ है, आप लड़की देखने जाएंगे, लड़का क्या करता है, लड़का का एक छोटा सा दुकान है, दुकान चलाता है, ठीक है। तब लड़की के बाप को चाहिए गवर्नमेंट जॉब वाला लड़का, तो इधर भी दिक्कत, मतलब अब जाए तो जाए किधर। भाई मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, अगर आप लोगों में से किसी के अंदर है ऐसा जो सोचते हैं कि यार जॉब वाले ही सबसे है क्योंकि वो सिक्योर है, तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा ऐसे जो हम जो किराना दुकान, पान दुकान, परचून का, मतलब जो भी दुकान है, मनीहरी का दुकान या जो भी दुकान है, एक बंदा जो बैठ के वहाँ पे दुकान चला रहा है ना, इवन जो लोग स्ट्रीट पे ठेला लगाते हैं, ऐसे ही स्ट्रीट पे बैठ जाते हैं, वो लोग भी दिन का कम से कम छः सौ सात सौ रुपये अगर अच्छा बिजनेस स्किल रहा तो वो अर्निंग कर लेते। तो अर्निंग का बात करें, अगर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय को, जैसे कि मेरे मेरा जितना नॉलेज है, हमारे यहाँ पे बहुत सारे गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, जैसे कि ग्रेड के हिसाब से होता है ना सबका सैलरी, तो ऐसे जो डी ग्रेड का आता है ना गवर्नमेंट जॉब वाले, तो उनका जो सैलरी होता है ना, और हम जैसे जो दुकानदार है सेम कमाते हैं सारे लोग, बट उसको क्या लोगों का देखने का नज़रिया अलग है। मुझे ये भेदभाव को समझ में नहीं आता है कि क्यों। तो इसी वजह से मैं इतना देर तक बोल रहा था कि यार दुकान मत खोलो, लोग आपको ना एंड में जाके आप इतना मेहनत करते हो, डेडिकेशन से काम करते हो, पैशन से काम करते हो, एंड में जाके आपको दिन के एंड में क्या सुनना पड़ता है कि कोई बंदा अगर कॉर्पोरेट सेक्टर में भी जॉब कर रहा है, मतलब क्या नौक नौकरी, नौकरी का मतलब क्या होता है नौकर, किसी का नौकर बना हुआ है वहाँ पे, तो उसको ही रिस्पेक्ट दिया जाएगा। और हम जो इंडिपेंडेंट बंदे हैं, जो हम यहाँ पे बैठ रहे हैं अपना खुद का खुद औहदा लेके, तो हमें क्या सुनने का मिलता है, मतलब इग्नोर। <laughs> समझ रहे हो। देखो हर किसी को बिजनेस करना है वो भी नहीं है, हर किसी को जॉब करना है वो भी नहीं है, बट जिस जो जिस जिस जगह पे कंफर्टेबल है ना उनको वैसे ही रहने दो। मेरा वीडियो बनाने का मतलब यही है, ये आप जो फालतू के मतलब एक भेदभाव बना के रखे हो ना, ठीक है, हमारे समाज के लोग, ये मत किया करो, अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। क्योंकि मेरे जैसे जो भी दुकानदार भाई है ना, मेरा वीडियोज़ देख रहे हैं, आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप में से कोई बंदा ऐसा है जिनको ऐसा लगता है कि ये दुकान चला के क्या कर लेगा, तो उनको ये वीडियो आप ज़रूर भेजना। क्योंकि गाइस देखो, मैं शुरुआत से ही बता रहा हूँ, अगर आप दिन का 600-700 रुपये कमा रहे हो तो मंथली का आपका महीना का होता है अठारह से बीस हज़ार, सिर्फ दुकान का ही कमाई है। और दुकान चलाने के साथ साथ आप और भी कुछ कर सकते हो, आप तीस चालीस हज़ार महीने का ऐसे ही कमा लेंगे अगर आपके अंदर जुनून और पैशन है। बाद में तो बेला लोगों का तो हमारे इंडिया में कमी नहीं है, जो काफ़ी सारे लोग मेरे वीडियोस अभी भी बैठ के शायद देख रहे होंगे और सोच रहे होंगे मेरे कमेंट बॉक्स से आके क्या गाली दूँ इसको, ठीक है। तो वो लोग भी दे सकते हो, दिक्कत नहीं, बट, बट उन लोगों को आप ज़रूर ये वीडियो भेजना जो लोग सोचते हैं कि ये एक छोटा दुकानदार क्या कर लेगा, ठीक है ना। तो इसलिए मैं इतने देर तक बोल रहा था कि कॉस्मेटिक का दुकान मत खोलना, बट आप खोलना गाइस, आप ज़्यादा करके खोलना, कॉस्मेटिक्स की क्यों सही, आप कोई भी दुकान खोलो, स्ट्रीट पे ठेला लगाओ, कहीं पे भी बिजनेस करो, बिजनेस में एक साल आप दे के देखो, ठीक है, बिजनेस का मज़ा ना कुछ अलग ही है, ठीक है। चाहे वो आपका रिटेल शॉप हो, गारमेंट का हो, या आप मतलब शॉप ही चलाना है, ऐसा कोई बात नहीं, कुछ भी बिजनेस, कुछ भी बिजनेस करके देखो, बिजनेस का मज़ा अलग ही है, ठीक है। बहुत सारे आपको business ideas यूट्यूब में मिल जाएंगे, जो आपको ठीक लगे वो आप अपनाना, कुछ जो फेक आपको आइडिया सिर्फ व्यूज़ के लिए देते हैं वो आप इग्नोर करना, ठीक है। तो होप करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलेंगे आपसे कल नए वाला ब्लॉग में। Till then tata bye bye, take care.